यह पार्ट फर्स्ट हिंदी साहित्य के पेपर सेकंड के अंत्रगत कहानी के तत्वों की विवेचना से सम्मंदित व्याख्यान आयोजित किये गई हैं जुसमें मैंने अब तक दो व्याख्यान आयोजित कर दिये हैं उस दोनों व्याख्यानों के अंत्रगत मैंने कहानी के तत्वों में कधानक की क्या भूमिका है उस पर आप सेचर्चा की थे आज कहानी के तत्वों के इस तीसरे व्याख्यान में पात्र अथ्वा चरित्र चित्रण पर प्रकाश्ट डालेंगे कहानी का दूसरा जो तत्व है पात्र अथ्वा चरित्र चित्रण वह कहानी के तत्वों में बहुत महत्मुन भूमिका आधा करता है इसका कारण यह है कि घटना का अपना कोई स्वतंत्र महत्व कभी नहीं होता वह पात्र और चरित्र चित्रन पर ही सब कुछ निर्बर करता है कहनी के जो पात्र होते हैं वही घटना को आगे ले जाते हैं उसी के माध्यम से समवादों की अभिविक्ति होती है और पात्रों के वारतालाप के माध्यम से समवादों की विशेषता को बताया जाता है पात्रों की विशेषताओं के माध्यम से ततकालिन देश काल और वातावन को परकट किया जाता है और काहनी का जो भी उदेश्य अध्वा उसकी जो समवेदना है वह पात्रों के माद्यम से ही काहनीकार प्रकट कर सकता है इस तरश्टिकॉन से हम देखें तो काहनी के तत्वों में पात्र अध्वा चरित चित्रन की अपनी सर्वादिक महत्मुन भूमी का रही है किसी भी काहनी की जब हम समिक्षा करते हैं तो आप इस तत्य को अमेशा ध्यान में रखें कि काहनी के तत्वों के आधार पर जो मैं आपको अध्यन करवा रहा हूं उसको अच्छी तरीके से पूरा समझे बिना उसके नोट्स तयार किये बिना आप किसी भी काहनी की साही डंग से समीक्षा नहीं कर सकते। इसलिए यह आपके लिए भहुत आउशक है कि काहनी के तत्वों से सम्मदित जो भी व्याक्ष्यान के माध्यम से अध्यन करवाय जा रहा है उसका बहुत ध्यान पूर्वक्षों नहीं और उनका नोट्स भी तयार करें हम देखते हैं कि नाटक के प्रशंग में वर्नित जो आर्थर जौन्स का कथन है कि किसी अभिनेक करती में कथानक गटनाई वातावन जब तक कि वे चरितर चितन से सम्मदित नहीं हो अपेक शाकरत अब उधिक और लड़कपन लिए रहती है आलंकि आर्थर जौन्स ने यहां कथन नाटक के संदर्व में कहा है किन्तु यहां कथन कहानी के संदर्व में भी उतना ही चरितात होता है उतना ही सत्य माना जा सकता है क्योंकि जो भी गटनाएं वादावन होते हैं उसका चरित्र चित्रन से सीधा संबंद होता है कोई भी कहानी होती है चाए वह किसी भी कोटी की क्यों नहों अर्थात राजनतिक सामाजिक मनोवे ज्यानिक या प्रिगतिशील कहानी उसमें चरित्र चित्रन का बड़ा भारी महत्व होता है दो चार कहानियों को हम छोड़ दें तो सेस हिंदी साहित्य की सभी कहानियों में मानव जीवन के किसी पक्ष या उसके अंस या जीवन के किसी सत्य या उसके जीवन के किसी मार्मिक पक्ष कटना समवेदना को उद्गाटन करना ही उसका परमुक उद्देश्य रहा है और मानव जीवन का कोई भी ऐसा अंस कभी नहीं रहा जिसमें किसी ने किसी प्रगार की कोई चारित्रक शौंद्रिय नहों हो केहने का ताथ पर्यमिराया है कि कोई भी काहनी जिसका कहनी लिखी जाती है जब वं उसको पड़ते है तो उसमें जो पात्र अथवा जो उसके वेक्तियों की जो शौंद्रिय की जो विशेशता होती है वहां कहानी के सौंद्रे को उद्गाटन करने में पूरी तरह समर्थ होती है जो कहानीकार चारित्रिक सौंद्रे का उद्गाटन करने में पूरी तरह समर्थ होता है उनकी कहानी का सवरूपी कई बार तो सीर सक्से ही इस पश्ट हो जाता है हमने कई बार ऐसे कहानियों को पड़ा है आपने सुना भी होगा कि केवल पात्र अध्वा चरित्र के आधार पर भी कहानी का सरजन बहुत से कहानिकारों ने किया है सुरुवात की कहानियों को यदि आप ले लें तो जैसंकर परशाद मुंशी प्रेम चंद ऐसे कहानिका रही हैं जिन्होंने कई अपनी कहानिया केवल पात्र अत्वा चरित्र को उज्ञागर करने के दर्ष्टिकौन से ही लिखी चाय वो प्रसाद की सिकंदर या प्रेम चंद की बूढी काकी है नाम से इस पष्ट हो जाता है कि बूढी काकी अर्थात इसमें बूढी काकी का जो चारित्रक होवर्णन है जिसके माध्यम से हम आमारी समवेतना प्रेम चंद जी जागर्द करते हैं वह पूरी कहानी चारि क्षांद्र को परकट करती है कि कहानी का बहुत सा जो सवरूप है वह सीर्षक से ही अमारे सामने इसपष्ट हो जाता है और शीर्षक विहिन कहानी वेधानिक पूर्ण होने पर भी काई बार उत्तम कहानी नहीं होती है इसलिए प्रेम जंजी ने कहा कि गटना प्रधान कहानियों में भी गटनाओं को पात्रों के चरित्रों के आश्रित ही बताया जाता है वे लिखते हैं कि गटनाओं का कभी भी अपना स्वदंत्र महत्व नहीं होता उसका महत्व केवल पात्रों के मनो भावों को वेक्त करने की दृष्टिशे ही होता है प्रेम जंजी के कहने का आश्यया है कि काहनी में जो कथा गटना या जो जो भी वरत्त होता है उसका कभी भी अपना स्वतंत्र महत्व हो ही नहीं सकता उसका कारण है क्योंकि गटना ज जदिन ने पात्रों के मनोब भाउं को करने के दस्टिकोंοιπόν से चरित्र को महत्तिपुनिस्थान दिया जीवन में भी हुँदेखते हैं, कैई प्रकार के चरित्र हम अपने जीवन और कई बार हम उसके विरोध में खड़े हो जाते हैं वे जिनका चरित्र निर्विबाद रूप से किसी एक दिशा में जुका रहता है और वे चरित्र जिनके अंतर्द्वंत की प्रधानता रहती है साहित्य के छेत्र में देखे तो ऐसे बहुत से चारित्रिक प्रधान काहनियों में हम देखते हैं कि हमारा भी एक दिशा विशेश की तरब हमारा जुकाव हो जाता है साहित्य की छेत्र में इस्थिर्च चरित्र को कोई बहुत ज्यादा महत्व तो नहीं दिया गया किन्तु वह चरित्र आकरशन हमारे परती जरूर पैदा करता है अंतरद्वन परधान चरित्रों का महत्व काहनियों की एक महत्मून विशेषता रहती है यानि आप इस बात को विशेष त्यान में रखें कि कोई भी जो काहनिका पात्र है उस काहनिका पात्र कभी भी एक मनोभाव को लेकर के नहीं चलता है उसके हर्दे में अनेक भावनाई या उसकी मनोगत भावनाई जो काहनिकार के द्वारा परगट की जाती है वही कहानी सिरेस्ट होती है और उसी कहानी का मैतवाधिक होता है जो जिसमें पात्रअंतर्धवंद या अपने मनोविश्टलेशन या मनोगत्भाव्नौनौस से दो च्यार होता है। इसका पर्मुक कारण यह है कि अंतर्द्वंद प्रधान चरित्रों में सभी प्रकार के पाठकों को मन और अंजन तो मिलता ही है। साथ ही उसमें एक उद्धेश्य या संदेश भी छिपा रहता है। अंतरद्वंद परधान पात्रों के चरित्र में एक एक गत्यात्मक्ता भी होती है गत्यात्मक्ता ही उसे सौंद्रिय परधान करती है और पाठक के मन को आकरिष्ट करती है कहानी के परसंग में हमें यह कभी नहीं भूनना चाहिए कि कहानी एक लगू रचना होती है यल्दी उस पात्रों के बहुत अधिक पात्रों को दिखाया जाना काहनी में संभव नहीं है कई बार काहनीकार किसी एक पात्र को ही अधिक उजागर करने का प्रियास करता है और उस काहनी से उसका सीर्षक भी उस पात्र के नाम पर रख देता है यदि सीर्षक पात्र के नाम से नहीं है फिर भी चरित्र की एक जलक हमें कहानी के अंतरगत पर बराबर मिलती रहती है हमें इस तथ्य को विशेश ध्यान में रखना चाहिए कि जो काहनी में पात्रों की सर्जना काहनीकार के द्वरा की जाती है उसमें बहुत ज्यादा चरित्रवह नहीं रख सकता अधिक से अधिक एक या दो दो से ज्यादा काहनीकार में नहीं रख सकता क्योंकि उसका आकार फिर बहुत बड़ा हो जाता है और वह काहने की श्रेणी में ही नहीं रह जाती है पाशात्य आचारिय हडसन ने भी इस तथे को समर्थित करते वे लिखा था कि काहनी में चरित्र का उद्गाटन मात्र किया जाता है जबकि उपनियास्व में चरित्र का विखास दिखाया जाता है हडसन के कहने का तात्पर यह यह है कि सभी पात्रों के चरित्रों को विखास काहनी में दिखाया जाना संभव नहीं है मुंशी प्रेमचन ने भी कहा है कि वह अपने चरित्रों के मनोभावों की व्याख्या करने नहीं बैठता है केवल उसकी तरफ इशारा भर कर देता है प्रेमचन जी के कहने का आशे यह है कि कहानी में पात्रों के जो चरित्र चित्रन किया जाता है या पात्रों के मनोबहाओं का जो चित्रन करता है काहनेकार कई बार केवल इशारों में संकेत भरमाध्यम से काहनी में प्रकट करता है क्योंकि इतना अवकास काहनी में काहनीकार को नहीं मिलता है इससे इसपेश्ट है कि काहनिकार का कारिय उपन्यासकार की अपिक्षा अधिक कठिन होता है काहनिकार को चरित्र चित्रन में सदेव चरित्र के मूल भाव को पगड़ कर उशे प्रकट करने का या वीवरत करने का प्रियास करता है चरित्र के मूल भाव के विवरत हो जाने पर चरित्र संबंदी शुक्षमेताओं का संसलिष्ट चित्रन नहीं करना पड़ता चरित्र के इस मूल भाव की अभिव्यक्ति भी अधिकतर कलापून नाट के शैली में ये होती है अर्थाथ पात्रों का जो चित्रन होता है उसमें काहनिकार के द्वारा कोतुहल और जिग्यासा को हमेशा बनाई रखा जाता है नाटके शैली से यहां से हैं कहानी की पात्रों की जिग्यासा को निरंतर बनाई रखना चरित्रांकन की इस नाटके शैली का सवरूप क्या है इसको इसपष्ट करते हुए डॉक्टर जगनात परसाद सर्मा ने लिखा कि कहानी की सरवादिक प्रभावशाली और वहवारों उपयोगी चरित्रांकन पद्दतिवा होती है जिसमें नाटकी अविदी का उपयोग होता है इस विदी के अनुसार संबादों के अंतराल में पात्र समिम अपने मुख से अपने चरित्र के परकासक विविद गुणों, धर्मों, विचारों, अनुभूतियों, आशाओं, निरासाओं, आकांग्छाओं, आदर्सों अत्वा अपनी अपनी रूची, अरूची, मंतव्य, भावनाओं, संदेशों का विवरण वह उपस्तित करता है अत्वा काहनी में उसका परिचे देता रहता है यहां वो अपने विशे में स्व्यम ही बोलता है और अपने मंतवियों को इस परकार प्रकट करता है कि उसके अन्ते करण का स्व्यम में वह भली बांती उद्गाटन काहनी में हो जाता है डोक्टर saat मिसर ने काहनी में पात्रों का चरितर किस प्रकार से हो यह किस प्रकार से होता है उसकी एक संपून विवेचना हमारे सामने परकट कर दी उनके अनुसार सामनेत काहनी में पात्र स्व्यम ही अपने विचार अनुभूतियों भावनाओं सभाव या जो उसका मंतव या उसको प्रकट खुद ही करता है किसी दूसरे पात्र के द्वारा उसका वर्णन बहुत कम किया जाता है इसका कारण गया है कि काहनी मैंने शुरू में ही क्या दिया कि वह बहुत सिमित होती है उसमें इतना अवकास नहीं होता कि एक तो पात्रों स्रमिं अपने धर्मो विचारों और भूतियों आसओंदिरासओं को परकट किया जाता है. पर समश्या यह है कि चरित चित्रन का जो आधार है वा द्रिष जगत होना चाईए या मनोविझ्यान सास्त्र. चरित्र चित्रन का जो सवरूप हमें साहित मैं मिलता है वह यथार्थ होते वे भी यथार्थ जगत से काफी बिन हमें कहीं बार दिखाई देता है साहित में यथार्थ जगत की परतेक बात कलपना या भावना के माध्यम से ही होती है कलपना या भावना के माध्यम से चित्त ओनने के कारण वह यथार्थ जगत की होते वे भी यथार्थ जगत से सर्वता भिन हो जाती है अधा हमें यथार्थ जगत के साथ पात्रों के चरित्र निर्मान में मनों विज्ञान सास्तर को भी सदेव दर्ष्टी में रखना चाहिए काहनी के चर्ट चित्रन में एक बात पर और ध्यान रखना चाहिए वाया कि पात्रों की संख्या कभी भी अधिक नहीं होने चाहिए मैंने सुरु में ही आपको यह बात इसपष्ट कर दी क्योंकि अधिक पात्रों को निभाना काहनिकार के लिए बहुत कठिन हो जाएगा उनको बनाए रखना सुरु से अंतक सभी पात्रों की विशेष्टाओं को बहुत कठिन है क्योंकि काहनी अत्यंत शिमित विवरण में लिखी जाती है और साथ ही बाहरी संगर्षों का वह रूप वीवा चित्रित नहीं चित्रित करना चाहिए कहने का मिराश है कि जो बाहरी संगर्ष होती है देशकाल परसित्यों के अनुरूप उसका चित्रन उसमें नहीं हो उसके चरित्र का चित्रन करते समय या सदे उसको ध्यान रखना चाहिए कि उसके चरित्र के सारी अन्य काहनी के जितने भी पात्र काहनीकार के द्वारा रखे गए या उस काहनी में जो साहिक पात्र हैं उन सभी साहिक पात्रों के चरित्रों के परमुक तत्वों की भी स्वेत इसे ही निरवर्ती होती हो जाती है अत्व काहानी में परमुक पात्रका चरित्र ही विशेश महत्व रखता है काहनीकार को इस बात का भी ध्यान में चाहिए कि वह जो भी समय लेता है अपने काहनी में जो भी राजनतिक शामाजिक आर्थिक वातावन जो लेता है उसके अनुशार ही उसे पात्रों की वेश्बुशा उसके रूप शौंद्रियव का आकार नाम उसकी भासा उसका उसके चरित्र का वर्णन पूरी तरीके से उस परचिती देशकाल या संकलन त्रह के अनुरूप होना चाहिए। और चत्य और अनुरूपता ना होने पर चरित-चत्रन पूर्ण और प्रभाव पाठक पर नहीं छोड़ पाता है और इस दश्टिकोंसे, चरित-चत्रन के इस दश्टिकोंसे पिर्वा काहनी भी सफल नहीं मानी जा सकती इस पूरे व्याख्यान में मैंने आपको काहनी के पात्र अत्वा चरित चित्रन की क्या भूमिका है काहनी के तत्वों में पात्र अत्वा चरित चित्रन की क्या भूमिका है इसको पूरी तरीके से व्याख्याइत कर दिया है